करेंण सब्सक्राइब s also अचम रेड़्या स्थे Here डियुनियंशिव क्ला यह जो सब्सक्राइब 316 में ऱिफ्पीक सब्सक्राइब हुआ होंगा सैक्षन 15 जननल फंड की बात करता है और यह का गया है कि ट्रेड यूनियन जो है फंड को स्पैंड करेंगी इसमें जो सेक्षन 15 में जो जम अब्जेक्ट बताए गए हैं उनल ठेक तो जो General Fund है उसको किस पर Section 15 के जो Objects हैं उनके ऊपर खर्च किया जाया है क्या है उसके Objects? These are number one. Salaries of Office Bearer, जो Office Bearer है उनकी Salaries पर Number two, Trade Union के Administration पर Number three, Compensation करेगी इसको Workers को किस से जो Trade Union जो अद्धो की विवाद से जो उनको हानी हुई है उसके लिए चौथा, Welfare Activities of Workers इन पर खर्च करेगी जैसे Housing वगएरा जो Welfare Activities है वरकर्स की उनको पर दूसरा, Allowance देगी किसको Workers या उनके Dependents को, कब in case of Unemployment, Disability या Death किसी Depth, कोई Disability हो गई है, Unemployment की स्थिति में क्या देगी उनको अलॉंस देगी और Number six, Number six क्या है? Publishing Material, ऐसे Material Publishing करेगी जिससे क्या हो? Awareness in Workers, वरकर्स में Awareness और जाग रुपता है ठीक, Next, Legal Expenses, Legal Expenses जैसे Trade Union क्या है, किसी के उपर suit लाना है, तो bearing suits और किसी suits में defend करना है, तो उसको, क्योंकि इसमें क्या है कि जो suits जो लाया जाएगा, वो किसी individual workman के उपर नहीं लाया जाएगा, बलकि Trade Union के नाम चलेगा, और Trade Union उसमें suits ला भी सकती है, वरकर्स की तरफ से और उनके उपर भी Trade Union जो है, defend भी करेगी उसमें, ठीक है, Next, Education पर workers की, उनके dependents की, Next, और क्या करेगी, taking insurance policies, insurance policies लेगी, किसके लिए workers के लिए, चलिए, अब इसमें एक case law और discuss कर लेते हैं, इसी की liabilities पर एक case law है, Mario Rapasso versus H.M. भंडार कर, 1994 का है, ये Bombay High Court का case है, इसमें कुछ और liabilities बताएगी हैं, उनको भी discuss कर लेते हैं, important case law है, पहला, जो office bearer है, of Trade Union के, वो अगर जो पैसा है, ठीक है, कौन सा journal fund बाला, उसको invest करते हैं, कहां, share of unit trust of India, इस पर, तो इस case law में ये कहा गया, कि ये क्या है, hell invalid, ये invalid होगा, क्यों invalid होगा, क्योंकि ये एक speculative investment है, क्योंकि ये speculative investment है, इसलिए इसको ये बताया गया, कि इस तरीके से आप journal fund खर्च नहीं कर सकते हैं, तो ये अगर ऐसा किया गया है, तो invalid होगा, और, इसमें और कुछ sections को discuss, जैसे section 16, political fund है, section 16 में क्या है, political fund ही बस्ता है, political fund के लिए एक आगया, कि बढ़, political fund के लिए, आप अलग से, political, जो objects हैं उनके लिए, अलग से fund बनाएंगे, और, जो member of trade union हैं, उनको आप bound नहीं करेंगे, कि वो political fund में subscribe करें, चन्दा दे, ठीक है, next section 20, इसमें क्या है, इसमें एक आगया है, कि trade union, वो records available करेंगी, ठीक है, कैसे records available करेंगी, जैसे books of account, या list of members, इनको तयार करेंगी, और, किसी भी member के request पर, उसको, या उसके representative के request पर, उसको जो है, inspect कराएगी, उसका inspection निच्छन करा सकती है, next, section 21, ये minor से related है, कोई minor है, और जिसने 15 साल की age प्राप्त कर लिए है, तो, ये कहा गया है, कि वो trade union का member हो सकता है, ठीक है, लेकिन, वो, कोई, इसमें office hold नहीं कर सकता, किसी पदपर नहीं बठाया है, उसको, वो member हो सकता है, ठीक है, next, 21, ये क्या है, trade union के बारे में ये कहती है, कि trade union ऐसे किसी व्यक्ति को अपॉइंट नहीं करेगी, कि जिसने moral turpitude से related कोई offense किया है, और उसको convict किया गया है, उसमें, कर्स, ठीक है, पहले बाद, दूसरा, क्या इसका कोई, ये absolute rule है, नहीं, इसका exception है, कि जिस दिन वो छोड़ा जाएगा, उससे 5 साल बार, ठीक है, उसकी disability खतम जाती है, और trade union उसको अपॉइंट कर सकती है, ठीक है, next, 22, वो कहता है कि half of office bearer, क्या होंगे, ये unorganized sector से होगे, जो office bearer है, वो आज़े कि समय unorganized sector से होगे, और trade union को इनके संबन में ये power होगी, कि वो इनको remove कर सकती है, लेकिन जब रिमूव करेगी, तो वो देखेगी, कि उसने natural justice को follow किया हो, ठीक है, natural justice को follow करके, वो किसी office bearer को हटा सकती है, next, 28, ये क्या है, जर्नल स्टेटमेंट की बात करता है, कि जर्नल स्टेटमेंट, जो जितने भी पूरे साल में, यानि कि 31 दिसंबर से पहले, 31 दिसंबर से पहले, पूरे साल के जितने भी खर्चे हैं, या जितनी भी income हुई है, expenses हुए हैं, उनको must, देखे, must लगाया, ज़रूर बेजना है, must be sent to registrar, every year, पिर ते एक वर्स क्या करेगी, registrar के पास में, कि उसने, पूरे साल में, 31 दिसंबर से पहले-पहले, क्या, उसकी income रही, क्या है, पूरे साल में, उनका एक स्टेटमेंट, रजिस्टरा के पास पेज़, ठीक है, तो इसदो आट्स ये liabilities हमने डिसकस कर ली, नेक्स्ट वीडियो में हम इसके rights दिक, थेक्ट्यू,